10th class science का नया चैप्टर है लेंस। ये 10th 11th 12th सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नया चैप्टर हम लोग लेंस शुरू करते हैं आज। आइए लेंस आज मैं पढ़ाऊंगा आप लोगों को। सबसे पहले बेसिक से ही बिल्कुल शुरू करते हैं हम लोग। तो सबसे पहले जानते हैं लेंस, ठीक है ना। लेंस क्या है आपने खूब अच्छे से सुन रखा होगा, मैं इसके अंदर के भी पार्ट बताऊंगा आपको सारे, ठीक है। इसलिए बने रहें पूरे वीडियो में, मैं आपको बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बताऊंगा, आप ध्यान रखिएगा। लेंस, लेंस में हम लोग जानते हैं, आप लोगों ने पढ़ रखा है कि एक होता है हम लोगों का कौन सा लेंस, उत्तल लेंस, ठीक है ना। उत्तल लेंस, उत्तल लेंस को इंग्लिश में क्या बोलते हैं हम लोग, सभी लोग जानते होंगे, हम लोग उत्तल लेंस को Convex lens बोलते हैं, कॉन्वेक्स, क्योंकि हिंदी बुकों में भी इंग्लिश के वर्ड लिख दिए जाते हैं या अक्सर लोग बोलचाल में करते हैं, इसलिए आप इन्हें भी सीखें, ठीक है, और इंग्लिश वाले हिंदी में भी समझें उसको। उत्तल लेंस, आप जानते हो, आप उत्तल लेंस की पहचान आपने सिर्फ कितनी पढ़ी है, आपने उत्तल लेंस को बस इतना पढ़ा हुआ है, इस प्रकार का जो होता है, जिसकी किनारे पतले हों और बीच में मोटा हो, ठीक है। ऐसा लेंस जिसके किनारे पतले हों और बीच में मोटा हो क्या कहलाता है, उत्तल लेंस। हम लोगों ने यही सबने परिभाषा इसकी पढ़ी हुई है, ठीक है। अब आपको क्या पता है ये खुद उत्तल लेंस कितने प्रकार के होते हैं, तीन होते हैं। कितने होते हैं, तो ये है आपका फर्स्ट पार्ट, एक हो गया आपका, इसको बोलते हैं हम लोग उभयोत्तल। क्या बोलते हैं, उभयोत्तल। ये जो सिंपल वाला होता है इसको उभयोत्तल या Convexo-convex, ठीक है ना, या बाई कॉन्वेक्स, ध्यान रखिएगा। क्या बोलते हैं हम लोग, Convexo-convex lens, या हम लोग एक दूसरी मीनिंग क्या बोलते हैं, कॉन्वेक्स, और दूसरी मीनिंग बोलते हैं हम लोग बाई कॉन्वेक्सो, बाई कॉन्वेक्सो, Convex lens, ठीक है, ये याद रखिएगा। इसके बाद सेकेंड नंबर आता है आपका इस तरीके का कि एक जो होगा आपका वो थोड़ा अंदर धंसा हुआ होगा और एक थोड़ा उससे बड़ा होगा। ये आपका इस इधर की तरफ भी हो सकता है और इस तरफ भी हो सकता है, ठीक है, दोनों में कोई भी शेप हो सकता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको अवतलोत्तल लेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम लोग इसको, अवतलोत्तल, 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 ठीक है, अवतलोत्तल बोलते हैं। और इसको इंग्लिश में क्या बोला जाता है, इसको इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं concavo convex lens. कौन सा, concavo convex, कॉन्वेक्स, ठीक है, याद रहेगा, भूलेंगे तो नहीं। अब इसी प्रकार एक तीसरा प्रकार और आता है आपका लेंस का, कौन सा, जिसमें एक साइड आपकी समतल होगी और एक साइड आपकी उत्तल होगी, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, हिंदी में इसको बोलते हैं समतोत्तल। क्या बोलते हैं हम लोग, समतोत्तल, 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 समतल और उत्तल, तो ये ओ की मात्रा संधि हो गई, ठीक है, आप याद रखिएगा ये आपकी गुण संधि है। समतल और उत्तल, तो ओ की मात्रा बन जाती है समतोत्तल, ठीक है, समतलोत्तल। अब मैं नीचे लिख देता हूँ इसमें समतोत्तल, ठीक है। इसको इंग्लिश में हम लोग क्या बोलेंगे समतोत्तल को, नाम से ही समझ में आ रहा है कि इसको हम लोग बोलेंगे plano, plano-convex, ठीक है, plano-convex lens, ठीक है। तो आप ये तीनों अच्छे से जान गए होंगे कि सिर्फ उत्तल लेंस एक ही प्रकार का नहीं होता, उत्तल लेंस भी तीन प्रकार के होते हैं। एक है उभयोत्तल, है ना, नंबर एक, नंबर दो और ये नंबर तीन, ठीक। इसी प्रकार अब हम लोग अवतल लेंस के विषय में भी जानेंगे कि अवतल लेंस कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। आइए अब अवतल लेंस में हम लोग सीखते हैं कि अवतल लेंस कितने होते हैं। तो देखिए अवतल लेंस की अगर बात करें हम लोग तो अवतल लेंस में भी सेम चीज़ है। सेकेंड पार्ट आता है आपका अवतल लेंस, अवतल लेंस। तो अवतल लेंस में भी हम लोगों ने डेफिनेशन यही पढ़ रखी है कि जिसके किनारे मोटे हों और आपके बीच में पतला हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉनकेव या अवतल लेंस, कॉनकेव लेंस या अवतल लेंस, ठीक है। अब देखिएगा इसमें बिल्कुल इसको याद, आप इसकी बनावट इसमें भी आप हम सब लोग यही हम लोगों ने खूब छोटे क्लासों से इसको पढ़ रखा है, इस तरीके का बनावट, ठीक है ना, इस लेंस को हम लोगों ने पढ़ रखा है। तो आइए इसमें भी जाने कितने प्रकार होते हैं। तो इसमें भी सेम चीज़, दोनों तल अवतल हैं, ये वाला तल भी आपका उत्तल है, अवतल है, कॉनकेव गुफा जैसा है ना, तो ये वाला भी है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, डबल डबल है, तो उभयोत्तल यानी concavo concave या आपका biconvex lens, ठीक है ना, concavo concave, ठीक है ना, या हम लोग इसको क्या बोलेंगे, हिंदी में बोल देंगे उभय या अवतल, उभयावतल, उभय और अवतल मिला के हो गया उभयावतल, उभया अवतल, ठीक है ना। फिर उसके बाद लेंस, ठीक है, जगह छूट नहीं होगी इसलिए मैंने नहीं लिखा आपको। इसके बाद अगर हम बात करें तो आपका सेकंड वाला पार्ट कौन सा हो जाएगा, तो इसमें आपको पहचानना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, वो फिर वही उत्तल अवतल वाला ही है, ठीक है। बस यहाँ पर हम लोग क्या बोलेंगे, वहाँ पर हम लोग उसको बोलते थे अवतलोत्तल, यहाँ पर हम इसको क्या बोलेंगे, अवतलोत्तल, ठीक है, उत्तलोत्तल, याद रखिएगा। इसको हम लोग यहाँ क्या बोलेंगे, उत्तलोत्तल बोलेंगे। उत, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ उत्तल और अवतल मिला के क्या बन गया, उत्तलोत्तल, ठीक है। बिल्कुल नाम आसान है, इनके याद करना कोई कठिन नहीं है आपके लिए, ठीक है। उत्तल और अवतल तो उत्तलोत्तल हो गया। इसके बाद इसको इंग्लिश में हम लोग क्या कहेंगे, सेम चीज हम लोग जानते हैं, कॉन्वेक्स बोलते हैं, तो Convexo-concave, Convexo कॉनकेव, क्या हो जाएगा? कॉनकेव, ठीक है। इसी प्रकार अब तीसरे की बात करते हैं तो तीसरा एक कॉनकेव का तल होगा और दूसरा आपका प्लेन होगा। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? हम सब लोग जानते हैं कि इसको हम लोग क्या कहेंगे, इसको हम लोग हिंदी में तो क्या बोलेंगे, समतल और अवतल, तो समतलावतल। और यही हम लोग इसको अगर इंग्लिश में बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, plano concave. Plano, plan, plane होता है ना, प्लेन, तो प्लेन से plano-convex, concave. बिल्कुल आसान है। तो आप लेंस के विषय में काफ़ी नई चीज़ें सीखे होंगे और जाने होंगे, ठीक है। कितने लेंस तो टू टाइप्स हम लोगों ने बेसिक क्लासों में पढ़े हुए हैं, एक convex lens और एक कॉनकेव यानी उत्तल लेंस और अवतल लेंस, ठीक है। याद रहे ये लेंस हैं। आप दर्पण मेरे अलग वीडियो बने हुए हैं, प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं 10th class में। क्रम से मैं पढ़ा रहा हूँ, एक एक चीज़ बारीकी बारीकी से आपको सब बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद उत्तल लेंस तीन तरीके के, उभयोत्तल या द्विउत्तल लेंस, अवतलोत्तल लेंस और तीसरा समतोत्तल लेंस। सेम इसी तरीके से वहाँ अवतल था, यहाँ उत्तल है, तो उभय अवतल लेंस, फिर उत्तल अवतल यानी उत्तलोत्तल, और तीसरा है समतल अवतल, ठीक है। हम लोग इसके बाद इसी वीडियो में अन्य कुछ डिफिनेशन भी पढ़ लेते हैं, या वीडियो बड़ा हो जाएगा इसमें इतना ही रखते हैं, इसके बाद हम लोग अगले में करेंगे, ठीक है। इस वीडियो को इतना ही।